Hello everyone, Institute of Mathematical Analysis में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, थ्योरम यहाँ पे लिखा हुआ है और इस थ्योरम को हम लोग कहते हैं Socks-shoe property या Reversal law. तो बेसिकली आज का हमारा ये जो लेक्चर है ये Reversal law पे ही कंसंट्रेटेड रहेगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। तो सबसे पहले हम इस थ्योरम के स्टेटमेंट को समझेंगे और फिर इसके बाद इसके प्रूफ को अच्छे से समझेंगे और इस थ्योरम को हम आगे जनरलाइज भी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस थ्योरम के स्टेटमेंट को समझते हैं। स्टेटमेंट कह रहा है prove that the inverse of the product of two elements, यानी आ, हमारे पास क्या करना, हमें करना क्या है, inverse of the product of two element, यानी हमारे पास दो एलिमेंट है जी का, हम मान लेते हैं एक एलिमेंट है ए और दूसरा एलिमेंट है बी। तो सबसे पहले हम उन दोनों एलिमेंट का प्रोडक्ट करेंगे। तो यानी हम बात कर रहे हैं ए बी का, ए बी एलिमेंट है जी का, ग्रुप जी का, और बी बी एलिमेंट है ग्रुप जी का। तो हम ए बी के प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, यानी हम इस ए बी की बात कर रहे हैं। और फिर हम कह रहे हैं कि the inverse of the product of two element, यानी ए बी जो हम कंसिडर कर रहे हैं, जो हम प्रोडक्ट कंसिडर कर रहे हैं, उसके inverse के बारे में बात कर रहे हैं। The inverse of the product of two element of a group G is the product of the inverses taken in the reverse order, यानी ए बी का अगर हम inverse कैलकुलेट करेंगे तो वो B inverse multiplied by A inverse इसके इक्वल आ जाएगा for all A B belongs to G. और इसी प्रॉपर्टी को हम लोग कहते हैं Socks-shoe property और Reversal law. तो इसके इस कैरेक्टरिस्टिक से आप क्लियरली देख सकते हैं इसे हम Socks-shoe property क्यों कहते हैं, क्योंकि अगर आप इन जनरल लाइफ में देखेंगे तो पहले हम सॉक्स पहनते हैं फिर शू पहनते हैं, लेकिन जब हम उतारेंगे तो पहले हम शू उतारेंगे फिर हम सॉक्स उतारेंगे। तो इसलिए यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, ए बी का inverse B inverse A inverse के इक्वल हो जा रहा है, इसका ए बी का रोल यहाँ पे रिवर्स हो जा रहा है, तो इसीलिए इसे Socks-shoe property कहते हैं और इसे हम Reversal law के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके प्रूफ को देखते हैं, इसके प्रूफ के एक एक लाइन को समझते हुए चलते हैं। तो हमारे पास हमें क्या कंसिडर करना है, हमें सबसे पहले दो एलिमेंट कंसिडर करना है किसी ग्रुप जी का। तो मैंने मान लिया है let A and B belongs to G. देखिए मैंने ए और बी जी का कोई एलिमेंट सपोज कर लिया है और मैं ये बोल रहा हूं if A inverse and B inverse are the inverses of A and B respectively, इसका मतलब क्या है कि जो ए inverse है ये क्या है, inverse ऑफ ए है, और बी inverse क्या है, inverse ऑफ बी है। तो तब क्या हो जाएगा, अब देखिए ए inverse क्या है, ए का inverse है, तो inverse की प्रॉपर्टी क्या होती है, A inverse A is equal to E is equal to A A inverse. यहाँ पे ई क्या है, ई जो है वो आइडेंटिटी एलिमेंट हो रहा है किस ग्रुप का, इस ग्रुप जी का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने ए इनवर्स को सपोज किया है कि ये ए का इनवर्स है, तो इनवर्स की प्रॉपर्टी क्या कहती है, चाहे हम ए इनवर्स ए करें या फिर ए ए इनवर्स करें, चाहे ए इनवर्स को हम राइट से प्रोडक्ट करें या फिर लेफ्ट से प्रोडक्ट करें, हमारा रिजल्टेंट आइडेंटिटी ही आएगा। और यहाँ पे ई मैंने आइडेंटिटी सपोज कर लिया है, तो इसलिए यहाँ से लिखा जा सकता है A inverse A is equal to E is equal to A A inverse. और इसी तरह मैंने माना हुआ है कि ये जो बी इनवर्स है ये भी इनवर्स ऑफ बी है, तो बी इनवर्स को चाहे हम लेफ्ट से ऑपरेट करें या राइट से ऑपरेट करें, हमारा आएगा क्या, आइडेंटिटी आएगा। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है B inverse B is equal to E is equal to B B inverse, ठीक है। अब देखिए हमारा अप्रोच क्या है, हमारा अप्रोच ये है, हम इसे कंसीडर करके चलेंगे, ए बी और बी इनवर्स ए इनवर्स का हम प्रोडक्ट करेंगे। देखिए जाहिर सी बात क्या है, देखिए ए क्या है, कोई एलिमेंट है जी का, बी भी क्या है, कोई एलिमेंट है जी का, और ए प्रोडक्ट ए और बी का जब हम प्रोडक्ट कर लेंगे तो वो भी एलिमेंट हो जाएगा जी का, क्योंकि ग्रुप में जो पहली प्रॉपर्टी होती है क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी में हम क्या करते हैं, दो एलिमेंट लेते हैं ग्रुप जी का और उन दोनों का प्रोडक्ट भी उसी ग्रुप में बिलोंग करता है। तो अगर ए और बी दो अलग-अलग एलिमेंट हैं जी के, तो इन दोनों का प्रोडक्ट भी क्या हो जाएगा, उसी ग्रुप जी का एलिमेंट हो जाएगा, यानी ए बी क्या है, एक पूरा एलिमेंट है जी का। अब देखिए यहाँ पे मैंने, अ, ग्रुप के फिफ्थ ग्रुप का अगर हम फोर्थ प्रॉपर्टी देखें तो ग्रुप का फोर्थ प्रॉपर्टी क्या होता है, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। और इस प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है कि अगर हम कोई भी एलिमेंट कंसीडर करें किसी ग्रुप में तो उसका इनवर्स भी उसी ग्रुप में बिलोंग करता है। इसका मतलब ये है कि अगर ए कोई एलिमेंट है, जैसे यहाँ पे मैंने सपोज किया है ए कोई एलिमेंट है जी का, तो ए इनवर्स भी एलिमेंट होगा जी का, और बी कोई एलिमेंट है जी का तो बी इनवर्स भी एलिमेंट होगा जी का। तो हमें पता क्या चल रहा है कि ए इनवर्स भी एलिमेंट है जी का और बी इनवर्स भी एलिमेंट है जी का, तो बी इनवर्स और ए इनवर्स का अगर हम प्रोडक्ट ले लेते हैं तो वो भी जी का ही एलिमेंट हो जाएगा। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये जो बी इनवर्स ए इनवर्स है ये भी एक एलिमेंट है जी का, ठीक है। अब इसके आगे हम देखिए किस तरह से अप्रोच करते हैं। देखिए ग्रुप का जो सेकंड प्रॉपर्टी होता है वो क्या होता है, associative property. Associative property में क्या होता है कि हम ब्रैकेट को शिफ्ट कर सकते हैं, हम किसी भी तरह का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। For example X Y Z है तो हम ब्रैकेट चाहे यहां से लगाएं या यहां से लगाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमेशा इक्वल ही रहेगा। ये कहता है एसोसिएटिव लॉ। तो देखिए हम इसे कंसीडर कर रहे हैं तो ये एक ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ये एक ब्रैकेट में लिखा हुआ है, तो ब्रैकेट को हम अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी तरह शिफ्ट कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम बी बी इनवर्स को पहले कंसीडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ए अलग लिखा हुआ है, बी बी इनवर्स को एक ब्रैकेट में लिखा हुआ है और फिर ए इनवर्स को बाहर मैंने लिख दिया है, ठीक है। अब देखिए बी बी इनवर्स क्या है, अब देखिए बी बी इनवर्स जो है वो आइडेंटिटी ई के इक्वल है, तो यहाँ पे मैंने बी बी इनवर्स को ई लिख दिया है। तो हमारे पास आया क्या, ए ई ए इनवर्स आया, ए ई ए इनवर्स। अब चाहे आप ए ई कंसिडर करें या ई ए इनवर्स कंसिडर करें, कोई भी एलिमेंट अगर आइडेंटिटी से उसका प्रोडक्ट लेंगे तो वो एलिमेंट दोबारा लौट के आ जाएगा, यानी ए ई कंसिडर करेंगे तो ये ए आ जाएगा और ई ए इनवर्स कंसिडर करेंगे तो ये ए इनवर्स आ जाएगा, क्योंकि आइडेंटिटी प्रोडक्ट होने पर दूसरे एलिमेंट पर फर्क नहीं करता है। तो यहाँ पे ओवरऑल आया क्या, ए ए इनवर्स आ गया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ए ए इनवर्स क्या है, ई के इक्वल है, ई क्या है, आइडेंटिटी है, तो ए ए इनवर्स आइडेंटिटी के इक्वल आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा पहला अप्रोच है इसको प्रूफ करने का, ठीक है। अब देखिए इसमें हम कर क्या रहे थे, इसमें देखिए हमें प्रूफ करना है ए बी का इनवर्स जो है वो बी इनवर्स ए इनवर्स के बराबर है, यही प्रूफ करना है। तो हम क्या करते हैं, जैसे हमें प्रूफ क्या करना है कि अगर ए इनवर्स को हम लिखें, ए इनवर्स और ए को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो ये ई आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ए बी का inverse B inverse A inverse के इक्वल प्रूफ करना है, तो हम सीधे सीधे हम प्रूफ क्या करेंगे, कोई एलिमेंट ए, ए कोई एलिमेंट ए बी है और कोई एलिमेंट ए बी का इनवर्स है, इन दोनों का तो प्रोडक्ट हमेशा आइडेंटिटी ही आएगा। कोई एलिमेंट, देखिए यही कंडीशन होगा हमेशा, यही कंडीशन होगा। मैंने आपको बताया कि ए और बी दोनों एलिमेंट है जी का, तो ए बी भी एलिमेंट होगा जी का, तो ए बी एलिमेंट है जी का, और ए बी अगर एलिमेंट है जी का तो ए बी का इनवर्स भी एलिमेंट होगा जी का। तो हमें बेसिकली प्रूफ क्या करना है, हमें देखिए ये हमें ऑलरेडी नोन है कि ए बी इनवर्स और ए बी का अगर हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे या फिर हम प्रोडक्ट करेंगे तो ये आइडेंटिटी आ जाएगा। और हमें बस इतना प्रूफ करना है कि ए ए बी का जो इनवर्स है ये बी इनवर्स ए इनवर्स के इक्वल आ रहा है। इसका मतलब बी इनवर्स ए इनवर्स को अगर हम ऑपरेट करेंगे ए बी से तो ये ई के इक्वल आएगा। और यही नहीं, अभी तो ये B inverse A inverse left से ऑपरेट हो रहा है, अगर राइट से भी ऑपरेट हो जाएगा तो भी ये आइडेंटिटी के इक्वल ही आ जाएगा। तो राइट वाला मैंने यहाँ पे प्रूफ कर दिया है, देखिए यहाँ पे राइट से ऑपरेट हो रहा है, यहाँ बी इनवर्स ए इनवर्स इस तरफ से ए बी के राइट से ऑपरेट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, आइडेंटिटी आ रहा है। और अगर ये लेफ्ट से ऑपरेट होता है तब क्या आता है ये हम देखते हैं। तो इसमें भी हम सेम वही करते हैं, एसोसिएटिव लॉ से हम क्या करते हैं, ब्रैकेट को शिफ्ट करते हैं, यहाँ ए इनवर्स ए का बात करते हैं हम, ए इनवर्स ए, बी को मैंने बाहर लिख दिया है और इस बी इनवर्स को इस छोटे वाले ब्रैकेट के बाहर लिख दिया है, ठीक है। तो ए इनवर्स ए जो है यहाँ से देखिए आइडेंटिटी के इक्वल है, तो यहाँ पे मैंने ई लिख दिया है। अब चाहे बी इनवर्स ई देखें तो ये बी इनवर्स के इक्वल आ जाएगा, या फिर ई बी देखें तो ये बी के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि आइडेंटिटी से अगर कोई एलिमेंट प्रोडक्ट हो रहा है तो उस प्रोडक्ट में, सॉरी, उस एलिमेंट पर कोई भी चेंजिंग नहीं आएगा। तो यहाँ पे बी इनवर्स बी और बी इनवर्स बी यहाँ से क्या हो जाएगा, B inverse B is equal to identity, तो ये भी आइडेंटिटी आ रहा है। तो हमें पता क्या चल रहा है, दस वी हैव, अगर हम इस कंडीशन, इस कंडीशन को देखें तो A B B inverse A inverse is equal to E, और इस कंडीशन को देखें तो B inverse A inverse A B is equal to E. तो दोनों ही केस में आइडेंटिटी आ रहा है, तो हम इन दोनों केस को हम क्या करते हैं, कंबाइन कर देते हैं। तो कंबाइन करने पर हमारे पास क्या आ रहा है, दस वी हैव, मैंने इसे लिखा A B B inverse A inverse is equal to identity और identity is equal to B inverse A inverse A B, यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो अब देखिए, hence by the definition of inverse, जैसे मैंने आपको यहां बताया, अगर हम इसे इरेज कर दें, इसका कोई यूज नहीं है। जैसे हमें ये कंडीशन मिल रहा है, ये कंडीशन मिल रहा है, और कौन सा कंडीशन मिल रहा है, A B B inverse A inverse is equal to identity. हमें ये दो कंडीशन मिल रहा है, तो हमें पता क्या चल रहा है, देखिए बी इनवर्स ए इनवर्स क्या है, कोई एलिमेंट है जी का, क्योंकि बी इनवर्स भी कोई एलिमेंट है जी का और ए इनवर्स भी कोई एलिमेंट है जी का, ए बी भी कोई एलिमेंट है जी का, क्योंकि ए बी एलिमेंट है जी का और बी भी एलिमेंट है जी का। तो अगर कोई दो एलिमेंट किसी ग्रुप जी का अगर हम उसका प्रोडक्ट कर रहे हैं और वो आइडेंटिटी आ रहा है, तो इसका मतलब सीधा सीधा ये हुआ कि ये एक दूसरे का इनवर्स है। और यही नहीं, हम इसे राइट से भी ऑपरेट कर रहे हैं और लेफ्ट से भी ऑपरेट कर रहे हैं, क्योंकि आइडेंटिटी के डेफिनेशन में हमें राइट और लेफ्ट दोनों से ऑपरेट करके देखना पड़ता है। तो दोनों, दोनों साइड से मैंने ऑपरेट किया बी इनवर्स ए इनवर्स को ए बी से, तो दोनों में ही आइडेंटिटी आया। तो इससे ये पता चल रहा है कि ये जो ए बी है और ये जो बी इनवर्स ए इनवर्स है, ये एक दूसरे का इनवर्स है। तो यहां से हम क्लियरली देख सक-, देख सकते हैं, hence by the definition of inverse, inverse के डेफिनेशन से क्या हो जाएगा, ए बी का इनवर्स क्या हो जाएगा, बी इनवर्स ए इनवर्स हो जाएगा। और यही हमें प्रूव करना था, और इसी को हम कहते हैं Socks-shoe property या Reversal law. और अगर इस थ्योरम को हम जनरलाइज करें, जैसे जनरलाइज करने का सेंस क्या है कि यहाँ पे मैंने सिर्फ दो एलिमेंट लिया था, लेकिन अगर हम दो से ज्यादा तीन एलिमेंट, चार एलिमेंट, सौ एलिमेंट, हजार एलिमेंट ऐसे ले लें तो अब क्या हो जाएगा। तो यहाँ से लिखा हुआ है, मैंने नोट लिखा हुआ है, the above theorem can be generalised as A B C and so on J K L inverse. देखिए बीच में कितने भी एलिमेंट्स हो जाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ देखिए लास्ट वाले एलिमेंट से इनवर्स ऑपरेट होना शुरू हो जाएगा। जैसे यहाँ क्या था, ए बी का inverse B inverse A inverse आ रहा था, देखिए बी यहाँ पे बाद में था लेकिन यहाँ पे पहले आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एल सबसे लास्ट में है, एल सबसे पहले आएगा, एल का इनवर्स। फिर के सेकंड लास्ट है तो के यहाँ पे सेकंड एलिमेंट हो जाएगा, के का इनवर्स। फिर जे थर्ड लास्ट है तो जे इनवर्स, ठीक है। ऐसे कर करके यहाँ पे सी इनवर्स, फिर बी इनवर्स, फिर ए इनवर्स, यानी ये एकदम उल्टा चलता आएगा। जैसे इसीलिए इसका नाम Reversal law दिया गया है।
क्योंकि लास्ट वाला यहाँ पहले आ जाएगा और पहले वाला सबसे लास्ट में चला जाएगा। तो यही होता है, अ, Reversal law और Socks-shoe property, और ये इसका जनरलाइजेशन। तो होप आप लोग को लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आता है तो इस लेक्चर को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ और इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day.